नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Ashwani और आज हम Indian National Movement से रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर करने वाले हैं। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों में भी शेयर ज़रूर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय निम्नलिखित में से कौन वायसराय था। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं जिसमें से सही आंसर आपको बताना है। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा, लॉर्ड डफरीन। लॉर्ड डफरीन जो है यहाँ पे जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी तो स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ पचासी में स्थापना हुई थी, आप सबको याद होगा। अठारह सौ पचासी ईस्वी में जब स्थापना हुई थी तो उस वक्त लॉर्ड डफरीन ही वायसराय थे भारत के। ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दांडी साल्ट मार्च का नेतृत्व किसने किया था? तो यहाँ पर ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। कौन हो जाएगा? महात्मा गांधी। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं जिसमें से ए ऑप्शन सही हो जाएगा, महात्मा गांधी। यहाँ पे ऑप्शन भी देखने को मिलेगा और साथ में आंसर भी आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है गाइस, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ से थोड़ा जूम कर लेता हूँ, पता नहीं आपको दिख रहा होगा कि नहीं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यंग इंडिया के रचयिता कौन थे? यंग इंडिया के रचयिता कौन थे? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, महात्मा गांधी, लाला लाजपत राय या फिर बाल गंगाधर तिलक या फिर मोतीलाल नेहरू। तो ऑप्शन चार दिए गए जिसमें से ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी कि महात्मा गांधी। महात्मा गांधी बिल्कुल सही हो जाएगा, यंग इंडिया के रचयिता महात्मा गांधी जी हैं। ओके, उसके बाद यहाँ पे दे रहा है क्वेश्चन, क्वेश्चन है बंगाल का विभाजन कब हुआ था? तो बंगाल का विभाजन 1904 में हुआ था या 1905 में हुआ था, 1907 में या फिर 1911 में। देखिए ये क्वेश्चन तो मैंने आज टेलीग्राम चैनल पर भी कराया था, ठीक है। तो टेलीग्राम पे भी आज ये क्वेश्चन हुआ था क्विज में। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर बी है बिल्कुल सही हो जाएगा, 1905 में बंगाल का विभाजन हुआ था। कब हुआ था? 1905 में बंगाल का विभाजन हुआ था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? क्या कह रहा है? गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं जिसमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। कौन हो जाएगा? लाला हरदयाल। लाला हरदयाल गदर पार्टी के संस्थापक थे। ओके, उसके बाद नेक्स्ट छठा क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि खिलाफत आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो मोहम्मद अली जिन्ना, डॉक्टर जाकिर हुसैन या फिर फ़खरुद्दीन अली अहमद या फिर अली ब्रदर्स। तो यहाँ पे जो ऑप्शन हो जाएगा बिल्कुल डी ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ पे डी ऑप्शन अली ब्रदर्स, यानी कि खिलाफत आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो अली ब्रदर्स के द्वारा शुरू किया गया था खिलाफत आंदोलन। उसके बाद यहाँ पर दे रहा है चार ऑप्शन। इस क्वेश्चन क्वेश्चन थोड़ा बड़ा हो रहा है क्या, बाहर जा रहा है, एक सेकेंड। तो हाँ, हिंदू और मुसलमानों के लिए अलग निर्वाचन मंड, निर्वाचक मंडल का प्रावधान किया गया था, तो कब किया गया था? भारत सरकार अधिनियम 1935 में किया गया था या फिर किस में किया गया था? ठीक है, चार ऑप्शन दिए गए। मा, मिंटो मार्ले सुधार, मिंटो मार्ले सुधार में किया गया था गाइस। ओके, तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, मिंटो मार्ले सुधार। ठीक है, उसके बाद देखते हैं आठवें नंबर पे कौन सा क्वेश्चन है। आठवें नंबर पे जो क्वेश्चन है कि किस सत्र में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने जो है पूर्ण, यहाँ पे पूर्णा लिख गया है, टाइपिंग मिस्टेक है, तो पूर्ण स्वराज यानी कि पूर्ण स्वतंत्रता को अपना लक्ष्य घोषित किया था। यहाँ पे लाहौर 1929 यानी कि ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा, पहला ए ऑप्शन ही सही हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आंसर भी। ठीक है, उसके बाद हम बात कर लेते हैं यहाँ पे जलियांवाला बाग हत्याकांड से पहले कौन सी महत्वपूर्ण घटना हुई थी। ठीक है, तो जलियांवाला बाग हत्याकांड आपको पता ही है, बहुत ही मतलब खतरनाक हुआ था, बहुत गलत हुआ था उस वक्त। तो बैसाखी के दिन हुआ था जलियांवाला बाग हत्याकांड। तो ये कौन सी, उसके पहले कौन सी घटना हुई थी? तो मुझे लगता है ना आपको ये आंसर बिल्कुल सही आपको पता होगा, आप आंसर इसका आप सब कर पाएंगे। तो इसका कौन सा आंसर हो जाएगा? डी मेरे ख्याल से सही हो जाएगा, तो डी रॉलेट एक्ट अधिनियम। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ब्रिटिश ब्रिटिश द्वारा हंटर कमीशन की नियुक्ति की गई, ब्रिटिश द्वारा हंटर कमीशन की नियुक्ति की गई। तो चौरी चौरा कांड के बाद जलियांवाला बाग त्रासदी या खिलाफत आंदोलन या गैर सहयोग आंदोलन, तो चार ऑप्शन, चार में से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो इसमें जलियांवाला बाग हत्याकांड बिल्कुल सही हो जाएगा, राइट। तो यहाँ पे ये देखा आपने चार को, दस क्वेश्चन टोटल हमने किए। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।